ओके जी हेलो एब्रीवन तो इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे कॉपी मॉड्यूल के बारे में इसका क्या काम होता है इसका ये काम होता है कि सर्वर से क्लाइंट में अगर आपको डेटा कोई भी कॉपी करना होता है तो आप इसमें आदा तो मैं लिग देता हूँ जाकर इसको नब कॉपी देटा फ्रॉं सर्वर टू क्लाइंट फ्रॉं सर्वर टू अगर这 WhatsApp काम होता है अब इसमें कमंड कैसे जो आपका सिंठेक्स होगा वह कैसा होगा तो जो हमारा सिंठेक्स है उससे पहले मुझे अगर इसकी पूरी इन्फो देखनी हो तो मैंने आपको यह पहले भी बताया था कि ansible hyphen dog है ना hyphen dog और उसके बाद में इसका नाम तो इससे आपको इसकी पूरी info पता हो जाएगी हम ऐसे आ जाते हैं मैंने command चला ही ansible hyphen dog और copy तो यहां पर यह पूरी info इसकी आ गई कि इसका क्या काम होता है इसके साथ में कौन सी चीज़े add होंगी कैसे work होगा पूरी information ऐसे आप किसी की भी information ऐसे ही आपको यह पता हो जाएगी क्विट होने के लिए आप क्यों दबा दीजिए ठीक है अब अगर मुझे कोई भी data copy paste करना है तो क्या command होती है जी ansible all ठीक है hyphen m copy copy इसमार होगा hyphen a argument अब आप एक बास समझे इधर मैंने जो source etc के अंदर past wt example और यह लिखा मैंने desk desk is called to temp अब यहां पर थोड़ा सा understand करना पहले तो एक चीज यह कि जो आपका syntax है यह अभी आपका single inverted commas में आपकी इच्छा है तो आप इसे double inverted commas में भी type कर सकते हैं ठीक है अब यह जो source है यह वाला part यह आपके ansible server का part है और यह आपके client का part है कि ansible server की जो etc के अंदर यह वाली जो हमारी file है यह file हमारे client के temp के अंदर paste हो जाएगी ठीक है आज आते हैं जी तो अगर मैं पहले आपको देता हूँ कि जो हमारे client है इनके temp के अंदर क्या है कुछ नहीं होगा देखिए अभी इनके अंदर कोई ऐसी file तो अभी है नहीं ऐसे ही इसके अंदर भी cd temp के अंदर कोई ऐसी file है क्या नहीं है ठीक है अब इधर मुझे अगर अपना data copy paste करना ह तो मैंने क्या command रह रखी है ansible ठीक है ansible और इधर मैंने all लिखा hyphen m और इधर मैंने लिखा copy copy के बाद में मैंने कहा जाकर कि यह हमारा argument क्या होगा तो मैंने कहा source src is equal to etc के अंदर एक file है pastwd यह file मेरी copy हो जाए कहाँ पर मेरे client के m&t के अंदर ठीक है और यह inverted, close ठीक है तो यहाँ पर यह जो all है all का अर्थ होता है सारे client अगर यह सारे client पर ना execute होकर सिरिफ मेरे web server के ही client पर execute हो तो मैं ऐसे type कर सकता हूँ हमारी इच्छा चलिए मैं ऐसे ही आ जाता हूँ इस बार आपको proof दिखा हूँ तो आप देख सकते हैं कि यह वाली file नहीं जो आपकी passwd file पासwd file एक बार मुझे से exit होना पड़ेगा फिर से मैं temp के अंदर आ जाता हूँ फिर से और इधर file थी हमारी passwd मैंने शायद उधर mnt type किया था हाँ तो mnt में आना पड़ेगा मुझे अगे जाकर जी और यह देख सकते हैं आप यह रही file ठीक है और इधर भी मैं cd mnt में आ जाओंगा तो यहाँ पर आप देख सकते हैं file आप आपकी exit यह आ चुपी है ठीक है अब आप चाहते हैं आपक route है तो हमने कहा कि इसका honor change हो जाए honor यह इसका change हो जाए तो इन में यह जो हमारे अभी दो client है इसमें ABC account पहले से created है ABC तो आपकी एक command हो सकती है कि यह जो copy paste हो रहा है इसका honor change हो जाए honor अब इसका ABC हो जाए तो देख देखीएगा बस मैंने इतना ही add किया है और इसका effect तो फाइल तो copy paste होगी होगी प्लस उसका honor भी change हो गया यह देखीए इधर भी change होगा और इधर तो होगा ही होगा change अब अगर आप चाहते हैं कि इसका अभी group भी change हो जाए तो उसके लिए पहले मुझे command की help से एक group create करना पड़ेगा क्या command होती है ansible मैंने का all और hyphen m मतलब module अब आपका होगा command ठीक है जी command और argument मैंने कहा इस बार इधर यह आपका एक group add हो जाए example cloud यह मेरा एक group इधर अभी हो जाएगा यह हो रहा है ठीक है तो यहां पर यह जब अगर add हुआ है तो कैसे होता है शो इसकी एक file होती है etc के अंदर group नाम से तो उधर यह अभी आपको show हो जाएगा यह देखिए cloud नाम से ओके ठीक है तो अगर अब यह इसका group अगर यह change हो जाए तो कैसे होगा मैंने कहा जाकर कि यह अब यह जो ओनर तो है आप चाहे तो इसको ऐसे type होने दीचिए चाहे तो आप इसे हटा कर type कर सकते हैं group ठीक है group is equal to cloud ठीक एंटर किया राके तो यहाँ पर यह node 1, node 2 नाम से क्यों कि यह पहले से एड हो चुके है इसलिए तो यहाँ पर मैंने इधर यह group add command इधर मैंने चलाई cloud command यह देखिए हो गया ऐसे ही अगर आपको इसकी permission change करनी है example इसकी otherwise किसी की भी तो यह permission भी change हो जाएगा इधर आपको add करना पड़ता है mode और क्या permission हो जाए आपकी इच्छा है मैंने कहा जाकर इधर हो जाए 666 यह permission मेरी set हो जाए तो यह add हो जाएगी तो देख लिजे यह मेरा अभी इधर add हो चुका है तो इधर अगर मैं आपको दिखाऊं जाकर ll command से तो इधर आप देख सकते हैं यह permissions मेरी change होनी चाहिए यह एक मिनट ll यह देखिए 66 आ रहा है है ना 66 और इधर भी ऐसे ही 66 इधर एक और चीज होती है अब example इधर अगर हमारा data copy paste होता है इधर जो हमारी फाइल है passwd वाली अगर मैं ऐसे आऊँ और अगर मैं ऐसे फाइल को खोलू जाकर passwd तो इसमें अभी तक सिरिफ couple तक की entry है ठीक है लेकिन अगर मैं इधर आऊँ और I just add a new user ज़र add और example test ठीक है तो इसकी entry हमारी फाइल में हो गई होगी कहाँ पर etc के अंदर passwd में यह देखिए तो अगर मैं same command फिर से execute करूँ चाहे तो मैं इनको हटा भी तुटा कर अगर मैं इस command को execute करता हूँ तो होगा क्या इस case में जो भी आपका data होगा वो अभी हमारा over right हो जाएगा यह देखिएगा over right मतलब जो पुराना था उसी के साथ में यह आगे update हो जाएगा यह देखिए अब हमने कहा कि ऐसा ना हो मैं जब भी कुछ भी इधर से कुछ भी copy paste करूँ तो जो हमारी पुरानी file है वो अलग save होगी और जो हमारी new file है वो अलग save हो अब इसमें हमारी test तक entry है अब ऐसे ही मैंने एक और entry की user add और example aws ठीक है तो अब इसमें मेरी यह entry तो हो चुकी होगी यह देखिए aws अब इधर अगर यह copy paste हो तो यह उसी file के साथ में ना हो अलग से होना चाहिए तो कैसे होगा इसी output के साथ में आप type करिये जाके इधर backup backup is equal to yes backup is equal to yes जैसे ही आपने enter किया जाकर तो enter होने पर यह देखिए इधर अगर मैं अब आपको clear कर देता हूँ और ls command तो देखिए एक तो यह रही file एक यह रही file अगर मैं यह वाली file खोलता हूँ पास दब्रूडी वाली file तो इसमें तो अभी आपकी new entry है है ना लेकिन जो हमारी अगली file है .16 करके हैं इस वाली में test तक ही entry है मतलब जो update हुआ है वो अभी अलग safe हो गया है ठीक है तो एक चीज understand कि जो भी options पर हमारा काम हो रहा है वो सब options आपको इधर से हो जाएंगे शो डॉक कोई भी आपका module हो कोई भी x y z सब का command इधर से ही है देखी जरा अभी हमारी इसके उपर study हुई थी ना इसके उपर ठीक है इसके बाद में इसको भी हमने आपको पढ़ाया था और इसके बाद में group पर भी अभी हमारी पढ़ाई हुई थी इसके उपर भी हुई थी mode के उपर और इधर इनके examples भी होंगे हर चीज इधर ही है, खुछ भी अलग से कुछ भी नहीं करना है, आप आपको यह देखिए, mode, group, owner है ना, हर इचीज, ठीक है, quit हो जाते हैं जड़ा, अब एक अगली command मैं आपको पढ़ा देता हूँ, यह तो अभी हमने आपको पढ़ाया, अभी क्या था हमारे साथ, यह हमार ansible का server है और यह हमारा client है दो, तो अभी इधर से इधर data अभी हमारा copy paste हो रहा था, अगर मैं यह चाहता हूँ कि client का data client में ही कहीं और paste हो जाए, मतलब यह जो हमारा client है, इसमें एक file created है, example, mnt के अंदर एक file है, google, और यह जो file है, यह इसी के temp में copy paste हो जाए, सेम चीट इधर भी, इसी की file अगर इसी में ही copy paste हो जाए, तो यह कैसे आप कर सकते हो, यह देखिए, तो पहले तो इधर एक file होनी चाहिए, तो मैं एक काम करता हूँ, कि पहले तो मैं ऐसे आजाता हूँ, इन में आकर, मैं चाहूँ तो file जो जो नहीं हमारा command module था, उससे भी create हो सकती है, चलिए मैं अभी उसी से ही आ जाता हूँ, मैंने क्या command चला ही, ansible all ठीक है, और इधर all-m command module कर काम होगा, argument क्या होगा, argument हमारा यह होगा, कि हमारी एक file create हो जाए, touch, क्या create हो जाए, mnt के अंदर और इसका होगा Google, ठीक है, Google, तो देखिएगा, अभी हो जाए हो जाएगी, हो गई ठीक है, अब इसके बाद अगर मैं आपको proof दिखाऊ जाके तो mnt के अंदर तो मैं हूँ ही, एक file आ गई है, Google और एक file इधर भी आ जाएगी मेरी Google, यह देखिए, Google और Google, ठीक है, अब अगर आपको इसी file को इसी के folder में अगर यह copy paste हो जाए, तो क्या command होती है, command होती है, एंसी बन, ठीक है, और हमने कहा जाके all, ठीक है, और यह कहां कहां पर हो जाए, जी, hyphen m, copy, और hyphen a, argument, अब इधर यह थोड़ा change होगा, source, अब अभी तक जो हमारा source था, वो हमारे server का था, लेकिन अब की बार यह इसी का ही है, mnt के अंदर, जो हमारी Google की file है, इसमें एक चीज अभी add हो जाएगी, remote source, remote underscore src, ठीक है, और is equal to, yes, और इस बार इसी का यह, dash is equal to, यह हमारे temp में save हो जाए, ठीक है, owner बगरा भी अगर आपको change करना हो, तो वही command है, owner is equal to, example, ABC हो जाए है, आपके इच्छा है, group भी अगर आपको change करना है, कि यह अभी मारा azure, sorry, इधर मारा cloud group अभी हमने इसको create किया भी था, और अगर इसकी permissions भी change हो जाए, mode is equal to 666, तो यह सारा काम, आप एक साथ भी कर सकते हो और अलग-अलग भी कर सकते हो, देख देखीगा, तो temp के अंदर यही file अप copy-paste हो जाए ही, same output हमने आपको पढ़ाया था, एक होता है जी आपका orange और एक होता है green, orange मतलब कि first time आपका यह command execute हुआ है, और उस पर changes भी हुए है, लेकिन जो आपका green होता है, वही command फिल से आपकी execute हुई है और कोई भी changes हुआ रही है, अब मैं आपको proof दिखा रहेता हूँ, temp के अंदर आकर यह देखीए, तो यहाँ पर एक file आ चुकी है, Google और यहाँ पर अगर मैं आपको दिखाऊं जाके तो आप देख सकते हैं, इसका ABC, Cloud और 666, है ना, इधर भी same ही काम होगा cd temp के अंदर ल, यह देखी दागर, Google ठीक है, अब आखरी एक और इसका काम होता है, आप चाहते हैं कि आपके client में अगर कोई file है, उसमें कुछ भी data आपका add हो जाए, अगर file है तो, अगर file है ही नहीं तो एक new file create हो जाएगी और उसमें हमारा data भी save हो जाए, तो कैसे होग दागर देखिए, इसके लिए जो command होती है, वो होती है ansible all, ठीक है, all, hyphen m और copy, ठीक है, hyphen a, और हमने क्या कहा content, क्या content add हो जाए, मैंने कहा welcome to cloud, ऐसा मैंने कुछ type किया जाकर, ठीक है, और dust, अगर यह file temp के अंदर है, तो add हो जाएगी, अगर यह file है ही नहीं, example, हमारी file होगी इंडिया, तो यह file तो अभी आपकी उदर है ही नहीं, तो यह आपकी एक new file भी create हो जाएगी, प्लस यह file में add भी हो जाएगा, चलिए, मैं आपको proof दिखा देता हूँ, execute अभी होना शुरू हो चुका है, और यह execute ह मैं अभी time के अंदर ही हूँ, आप देख सकते हो, एक file आ गई इंडिया और इसके अंदर क्या data है मेरा, हाँ जी है, सेम काम इधर भी होगा, यह देख लीजिए, इंडिया, यह रहा, और cat इंडिया, ठीक है दी, तो यह हमारा हो गया copy, ठीक है जी, चलिए, ओ, ओ, के दी, thank you so much.